क्या आपने कभी सोचा है कि भारत ने किस तरह के डाइनोसार हुआ करते थे अब तक भारत में 50 से भी जादा डाइनोसार के फोसिल खोजे गए है जिसमें टाइटानोसारस, बरैपसारस और कोटासारस एक ही तरह के डाइनोसार थे ये शाकाहरी थे और अपनी लंबी गर्दन और बड़े आकार की मदस से उस समय के बड़े-बड़े पेड़ों के पत्ते खाते थे इनकी खास बात ये है कि जब भी अपने दुश्मन पर अपने पूस से हमला करते थे तब इस हमले की रफतार साउन बैरल को भी ब्रेक कर देती थी जो कि उस समय बुरे भारत में पाए जाते थे वही मासाहरी में राजासारस, लेमेटोसारस और इंडोस सिके जैसे कई खतरनाक डाइनोसार थे वही राजासारस का फॉसिल गुजरात के नर्वदा नदी के पास मिला था जो कि 65 मिलियन साल पूराना था अगर आप राजासारस को टी रैश के साथ कंपेर करोगे तो वह उससे बड़ा और कई गुना खतरनाक होता था वही डाइनोनिकस एक बहुती फेमस डाइनोसार है जो कि आकार में छोटा लेकिन बहुती फूर्तिला खतरनाक और इंटेलिजन होता था एंटार्क, टिपेल्टा और स्टैगासारस कुछ ऐसे डाइनोसार है जो मध्या प्रदेश महारास्टा और तमिल नाडू के कुछ इलाकों में पाए जाते थे जिसमें एंटार्क, टिपेल्टा के आउशेश अटलांटिक में भी पाए गए है